राहुल पर हमला जारी,
अब तक सत्रह विधायक सांसदों की सदस्यता रद्द कर दी गई है, राहुल जी की भी हुई।
दो दो हाथ की तैयारी,
विपक्ष के नेताओं ने संसद को चलने नहीं।
सियासत है बड़ी भारी।
लोकतंत्र की हत्या हो रही है, किस लिए? भ्रष्टाचार को बचाने के लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं हल्ला बोल, आपके साथ मैं हूँ अंजना ओम कश्यप। आज जिस मुद्दे पर हम चर्चा करने वाले हैं, दरअसल उसका लेना देना देश के गृह मंत्री अमित शाह की उस चुनौती से है जो वो कांग्रेस पार्टी के राहुल गांधी को दे रहे हैं। डर किसको लगता है, आज इसी पर चर्चा करेंगे कि जब उत्तर प्रदेश के आजमगढ़ में देश के गृह मंत्री अमित शाह आज पहुँचे तो उन्होंने यही शब्द कहे, राहुल बाबा जगह अपनी पसंद की चुन लो, आओ दो दो हाथ करके देख लेते हैं। डर किसको लगता है, कौन डरा हुआ है, आज इसी पर चर्चा करेंगे। तालियों के साथ आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे साथ यहाँ पर जुटने के लिए, क्योंकि यही युवा आज सवाल करेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़े, सुधांशु त्रिवेदी, सुप्रिया श्रीनेत आमने सामने होंगे। देखिए ये रिपोर्ट।
सूरत की एक कोर्ट ने राहुल जी को सजा दी। सजा होते ही सांसदी चली जाती है, चाहे कोई भी हो।
संसद का सत्र खत्म हो गया, लेकिन राहुल गांधी पर लड़ाई थम नहीं रही। बीजेपी लगातार हमलावर है। पार्टी के दिग्गजों ने तलवार खींच रखी है।
सूरत की एक कोर्ट ने राहुल जी को सजा दी। सजा होते ही सांसदी चली जाती है, चाहे कोई भी हो। अब तक सत्रह विधायक सांसदों की सदस्यता रद्द कर दी गई है, राहुल जी की भी हुई। अब इसमें एक कांग्रेस वाले काले कपड़े पहनकर पूरी संसद बंद कर दी।
मुझे लगता है कि राहुल गांधी जी के ऊपर जिस तरीके की तुरंत और त्वरित की गति अपनाते हुए कार्रवाई किए गए हैं, उसमें से मुझे नहीं, सारा हिंदुस्तान में पार्लियामेंट की कार्रवाई पे सवाल उठ रहे हैं।
राहुल गांधी पर सियासी विवाद तब बढ़ा जब उन्होंने लंदन में मोदी सरकार को घेरने वाले बयान दिए और भारत में लोकतंत्र को खतरे में बताया। राहुल पिछले कुछ दिनों से सरकार पर विपक्ष की आवाज दबाने का आरोप लगा रहे हैं।
राहुल के लंदन में दिए बयान पर बीजेपी की ओर से माफी की मांग जारी की थी सूरत कोर्ट ने। मोदी सरनेम वाले बयान को लेकर राहुल को दो साल की सजा सुना दी और फिर राहुल की संसद से सदस्यता चली गई। बवाल और बढ़ा। अब तो बीजेपी राहुल को रिपीट ऑफेंडर यानी बार बार गलती करने वाला बता रही है।
He is now becoming a repeat offender in terms, in terms of putting baseless allegation against the Prime Minister. We saw that prior to 2019 election. Now he's doing it again. He doesn't seem to learn any, you know, lessons from all these false allegations that he wants to.
Nirmala ji, हाथ जोड़कर आपसे प्रार्थना है, अरे तुम अपना मंत्रालय तो संभालो। रुपया कहाँ पहुंच गया प्रधानमंत्री जी की उम्र के आगे। अर्थव्यवस्था इस समय एक गंभीर खतरनाक दौर से गुजर रही है, कुछ उस पर ध्यान दो निर्मला जी। आप कानून व्यवस्था या दूसरे नेताओं के बारे में क्या बोलेंगी?
राहुल की संसद सदस्यता गई तो जर्मनी ने सवाल खड़े किए। कांग्रेस के नेताओं ने जर्मनी के सवाल पर बवाल खड़ा किया और सरकार को घेर लिया, लेकिन अब मोदी सरकार ने जर्मनी को दो टूक जवाब दिया।
We see comments from time to time uh, by foreign governments on developments in India. Um, Germany is a recent example. I'm not sure what they seek to achieve uh, by such comments. Certainly, India is not uh, waiting for their views or validation.
Rahul Gandhi के बयानों को बीजेपी ने सियासी हथियार बना लिया है। दूसरी ओर कांग्रेस भी किसी भी हाल में झुकने को तैयार नहीं है।
ये जो बीस हजार करोड़ रुपए अदानी जी की शेल कंपनीज में हैं, ये किसके हैं? ये बेनामी हैं, किसके हैं?
मुख्यमंत्री की सूची, उप मुख्यमंत्रियों की सूची, सदन के नेताओं की सूची। कभी जो व्यक्ति जमानत के लिए जाता है वो अपने साथ नेताओं का फौज लेके जाता है।
लड़ाई 2024 की है। राहुल पर जारी तनातनी में शायद बीजेपी और कांग्रेस दोनों को फायदा दिख रहा है। आज तक ब्यूरो।
तो आइए चर्चा की शुरुआत करें। तालियों के साथ स्वागत कीजिए सुधांशु द्विवेदी, राष्ट्रीय प्रवक्ता, सांसद भारतीय जनता पार्टी के सुप्रिया श्रीनेत। तालियों के साथ स्वागत कीजिए कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय प्रवक्ता यहां पर आ गई हैं। सुधांशु जी, पहला प्रश्न आप ही से, सत्ता में आप और गृह मंत्री जी चैलेंज दे रहे हैं राहुल गांधी को, क्यों?
उसका कारण यह है कि राहुल गांधी जी भारत के लोकतंत्र के बारे में विदेश में जाकर बोल चुके हैं।
क्या?
और इतना ही नहीं, राहुल गांधी जी सही मायने में एकदम राष्ट्रीय नेता बन गए थे। मतलब अमेठी से सीधे वायनाड तक गए थे, बिल्कुल भारत के छोर तक। उसके आगे जाना शायद संभव नहीं था, हो सकता उसके आगे तो समुद्र आ जाता। इसलिए हम एक सिंपल सी बात कह रहे हैं, उन्होंने जाकर जो बोला, आप हमारे खिलाफ बोलिए कोई फर्क नहीं पड़ता, भाजपा के खिलाफ बोलिए जो बोलना है, सरकार के खिलाफ बोलिए जो बोलना है, मोदी जी के खिलाफ क्या क्या नहीं बोला कांग्रेस के नेताओं ने, मौत के प्रकार, हिटलर की मौत और कुत्ते की मौत से लेके बोटी बोटी काटने तक, हमने नहीं कहा माफी मांगो। जब आपने पूरे भारत के लोकतंत्र पर सवाल उठाया जब आपने भारत की सार्वभौमिकता पर सवाल उठाया, विदेश से कोई कमेंट आएगा और आपके लोग उस पर धन्यवाद देंगे, यह माफी मांगने लायक है। इसलिए हमने कहा कि इस पे राहुल गांधी को माफी मांगनी पड़ेगी। बहुत सिंपल सी बात है, पार्टी, सरकार, नेता, इसको जो बोलना हो बोलिए, भारत के लिए कुछ बोलेंगे तो वो स्वीकार नहीं।
सुप्रिया श्रीनेत जी, आपका रिस्पॉन्स इस पर। वो कह रहे हैं कि आपने बीजेपी या नेता के बारे में नहीं बोला, लोकतंत्र पर विदेश में सवाल खड़ा किया कि भारत में लोकतंत्र कमजोर हो रहा है, इसलिए आपको टारगेट किया गया, और अमित शाह चुनौती दे रहे हैं।
सात फरवरी को राहुल गांधी जी ने सदन में करीब 40 मिनट अडानी पर बोला। मोदी जी की एक तस्वीर भी दिखाई जिसमें मोदी जी अडानी जी के हवाई जहाज में बैठकर थोड़ा आराम फरमा रहे हैं। 40 मिनट की स्पीच थी। उस स्पीच के 18 अंक एक्सपंज कर दिए गए। उसके बाद 7 फरवरी को यह स्पीच होती है। 16 फरवरी को 9 दिन बाद पूर्णेश बूथवाला, जिसने अपना नाम बदल के अब पूर्णेश मोदी कर लिया, जो याचिका करता है, वो अहमदाबाद कोर्ट जाता है, हाई कोर्ट, और वो कहता है कि जो सूरत कोर्ट में केस चल रहा है जिस पर मैंने ही एप्लीकेशन डाली है स्टे करने के लिए, और अब जज वहां बदल चुका है, मैं अपनी ही स्टे एप्लीकेशन विड्रॉ कर रहा हूं, और वो स्टे एप्लीकेशन विड्रॉ होती है, आठ हियरिंग होती है, तेईस मार्च को फैसला आता है और तेईस मार्च को ही लोकसभा राहुल गांधी जी को निष्कासित कर देता है। इसको अंग्रेजी में या हिंदी में क्या कहते हैं मुझे नहीं पता, इसका एक ही नाम है, fixed match reverse engineering process. आपको एक केस चाहिए था जिसमें दो साल की सजा हो। हिंदुस्तान के न्यायालयों में जूरिस्प्रूडेंस में, मुझे नहीं पता ये बच्चे लॉ के हैं या कहां के हैं, हिंदुस्तान के जूरिस्प्रूडेंस में अभी तक एक भी ऐसा केस नहीं है जिसमें इस मामले में दो साल की सजा मिली हो। अगर राहुल गांधी जी को एक साल ग्यारह महीने उनतीस दिन की सजा मिलती तो उनकी सदस्यता नहीं जाती। लेकिन मेरा अपना मानना है कि ये जो पिक्चर है ना, इसने भारतीय जनता पार्टी के होश फाख्ता कर दिए, और इसलिए कर दिए क्योंकि उनको समझ में आ गया अगली बार भी जब राहुल गांधी जी बोलेंगे सदन में तो अडानी पर बोलेंगे। और अपनी बात एक ही बात कह के खत्म कर देती हूं। राहुल गांधी जी ने दो बार लिखित में स्पीकर से और एक बार मिलकर समय मांगा सदन में बोलने के लिए। महानुभाव और इनके सारे सहयोगी कहते थे सदन में आकर बोले, सदन में आकर बोले। सदन में अगर राहुल गांधी जी बोल देते तो जो बखिया उधेड़ी गई थी अडानी पर वो और उखड़ती, वो मुखौटा और उड़ता, और अडानी के पास बीस हजार करोड़ किसके हैं वो और आते। इसलिए राहुल गांधी जी की सदस्यता रद्द कर दी गई। लेकिन सवाल सिर्फ ये है, हम अडानी के हैं कौन, और इसका जवाब देने में भारतीय जनता पार्टी असमर्थ क्यों है? सवाल यह है।
राहुल गांधी के प्रश्नों से आप लोग डर गए हैं, इसीलिए आप लोगों ने ये साजिश रची उनके खिलाफ।
हाँ बिल्कुल, जहां इन्होंने समाप्त किया वहीं से शुरू करते हैं। हम अडानी के हैं कौन? पिछले छह महीने में अडानी का सबसे बड़ा पावर प्रोजेक्ट साठ हजार करोड़ रुपए का राजस्थान में, और उसके लिए सैकड़ों एकड़ जमीन दे दी। हम अडानी के हैं कौन? सबसे बड़ा माइनिंग का कॉन्ट्रैक्ट छत्तीसगढ़ में ग्यारह हजार करोड़ रुपए का माइनिंग दिया है तो जमीन भी दी होगी। हम अडानी के हैं कौन?
और शिपिंग में पहले महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की सरकार ने महाराष्ट्र में सबसे बड़ा कॉन्ट्रैक्ट दिया था। अब चलिए वो सरकार चली गई। अब केरल की सरकार ने, जहां से इन सब के लिए परम आदरणीय, सब सम्माननीय, अभिनंदनीय और जनता के लिए निंदनीय राहुल गांधी जी निवर्तमान सांसद थे, उन्होंने सबसे बड़ा शिपिंग का कॉन्ट्रैक्ट दिया। हम अडानी के हैं कौन? मुझे इसका जवाब चाहिए कि जब जब आपके राज्य में इन्वेस्टमेंट आता है तो कांग्रेस अडानी भाई भाई हो जाते हैं, और जब देश की एजेंसीज भी कह दें कि अभी हमें इसमें कुछ ऐसा नजर नहीं आ रहा है तो सीबी भी गलत हो जाती है, एलआईसी भी गलत हो जाती है, एसबीआई भी गलत हो जाती है, सब गलत हो जाते हैं और उसके बाद वो एक फोटो नजर आने लगती है। और मैं एक और बात कहना चाहता हूं, क्या राहुल गांधी जी पहली बार कोई कोर्ट केस झेल रहे हैं क्या? देखिए, वो नेशनल हेराल्ड केस, केस में, अ, बेल पे हैं। इससे पहले एक और केस में महात्मा गांधी जी की हत्या के संदर्भ में आरएसएस के बारे में अवमानना के केस में वो प्रोसीडिंग झेल रहे हैं। दूसरा, क्या ये गांधी परिवार के पहले नेता हैं जो कोर्ट से अयोग्य घोषित हुए? नहीं। इंदिरा गांधी जी 1975 में हाई कोर्ट के द्वारा चुनाव में धांधली और भ्रष्टाचार के आरोप में सदस्यता खारिज कर दी गई थी और छह साल तक चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। तब क्या किया गया? कोर्ट का सम्मान नहीं, कोर्ट किनारे इमरजेंसी लगा के कमिटेड जुडिशरी कर दी गई थी। ये उस खानदान के वली है सल्तनत है जो आज आकर न्यायालय के ऊपर आक्षेप लगाने की बात कर रहे हैं।
वो तो कह रहे हैं राहुल गांधी को आप संसद में नहीं बोलने देना चाहते हैं, बखिया आपकी उधेड़ेंगे इसलिए। इस पर जवाब नहीं दिया आपने।
अच्छा चलिए, राहुल गांधी जी आज तक संसद में कितना उनका बोलने का ट्रैक रिकॉर्ड रहा है? एवरेज है, बिलो एवरेज है या हाई एवरेज है?
तो 40 मिनट का तो भाषण बता ही रही है, उस दिन दिया, उसमें से आपने कई हिस्से, 18 हिस्से हटाए।
और एक और आपको बात बता दें, संसद की प्रोसीडिंग में ध्यान रखने की बात है, फोटो या पोस्टर दिखाना वहां की नियम के विरुद्ध है। इसलिए जब भी आप कभी ऐसी कोई चीज दिखाएंगे, वो ये लॉ कहता है कि वो एक्सपेंज कर दिया जाए, और वो राहुल गांधी जी के पिताजी के नाना के जमाने से लॉ है, हमने बनाया हुआ लॉ नहीं है। इसलिए जिस रूल के तहत वो चीजें एक्सपंज हुई हैं वो आपके जमाने का बना हुआ है। और सारी की सारी समस्या ये।
एक छोटा सा जवाब जिसके बाद हम बच्चों के प्रश्न लेंगे।
इससे ज्यादा विकृत और नैतिक दिवालियापन का आर्ग्यूमेंट मैं भाजपा से एक्सपेक्ट ही नहीं करती हूं कि यह रूल है। क्या रूल है कि अडानी एक चीनी कंपनी के साथ मिलकर हिंदुस्तान के हर पोर्ट में पोर्ट बनाएंगे, चाहे वो मुंद्रा हो, दहेज हो, हजीरा हो, कांडला हो, विशाखापट्टनम हो। और जब उससे सवाल पूछा जाएगा कि ये चीनी नागरिक कौन है तो सारी सरकार मौन धार लेगी और कहां चले जाएंगे? राहुल गांधी जी के पिताजी के नाना पर। उनकी कृपा दृष्टि थी जो हम और आज आप यहाँ पे पढ़ लिख कर खड़े होकर बहस कर रहे हैं। आपका बस चलता तो आज तो गांधी के हत्यारों को पढ़ाने का पाठ्यक्रम आपने बदल दिया है। अब इस देश के बच्चे इतिहास के पन्नों में ये नहीं पढ़ेंगे कि नाथूराम गोडसे वो हत्यारा था जिसने महात्मा गांधी की हत्या करी, जिसकी जिसकी संघ को, जिसकी संस्था को लौह पुरुष सरदार पटेल ने बैन किया। ये गांधी के हत्यारों के साथ खड़े रहकर हमको भाषण देंगे। मेरा अभी भी एक सवाल है, अडानी जी पोर्ट में, एयरपोर्ट में, सीमेंट में, रिन्यूएबल एनर्जी में, एग्रीकल्चर में, तमामों जगह एकाधिकार है उनका, उनका मोनोपोली है।
सरकार ये जानना नहीं चाहती कि ये लोग कौन है जो पैसा लगा रहे हैं, उनके ऊपर आक्षेप हमारे नहीं लगे हुए हैं। और आप कह रहे हैं संस्थाएं, किस संस्था ने क्लीन चिट दी है जरा मुझे बताइएगा। डायरेक्टरेट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस का एक केस चल रहा है अडानी जी पर, अगर चाहे तो उसी की सीमा बढ़ा दे और वो घेरे में आ जाएंगे। सेबी, एक मिनट, 2021 जुलाई में वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी, जिसको अभी आप कुछ कहता हुआ सुना रही थी, उसका भी अभी जवाब देती हूं। उन्होंने लोकसभा को बताया था चल रही है तफ्तीश, कहां है उसका रिजल्ट? 18-19 महीने से ज्यादा हो गए। तो दिक्कत की बात यह है कि अडानी से जो मित्रता है मोदी जी की, एक मित्र आपके पूरे मंत्रिमंडल पर भारी है। आप सबका काम है ट्रोल बनकर जो सवाल पूछे उसको ट्रोल करना और अडानी का बचाव करना। ना आप लोकतंत्र के पक्ष में हैं, ना आप इस देश के पक्ष में हैं, ना आप नीति निर्माण के पक्ष में हैं।
अभी अभी उन्होंने राजस्थान और छत्तीसगढ़ भी याद दिलाया था, वहां पर भी अडानी है, क्यों?
आपका काम है गलबैया करना। अच्छा, बहुत बढ़िया सवाल आपने किया, बहुत बढ़िया आपने सवाल किया। विकृत मानसिकता यही होती है। सेंटर में 9 साल से आप बैठे हैं, 690 नंबर से 2 नंबर तक आपकी कृपा से आए हैं, तमामों प्रोजेक्ट दिए गए आपकी कृपा से, आपने कानून बदले। आपके वित्त मंत्रालय और नीति आयोग ने कहा एयरपोर्ट पे ये कानून गलत है, इनको नहीं मिलना चाहिए। आपने रातों रात कानून बदला। पोर्ट के लिए आपने कानून बदला, एसईजेड के लिए आपने कानून बदला। ये चीनी फर्म पर हम एक सवाल पूछ रहे हैं ना, इसकी तफ्तीश तो राजस्थान और छत्तीसगढ़ नहीं कर पाएगा, केंद्र सरकार को करनी है। कान में जूं रेंग रही है, क्योंकि सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। सिर्फ और सिर्फ ये
छोटा सा जवाब मुझे
छोटा सा
जवाब है।
प्रश्न लेने बच्चों के, आ जाइए
जवाब। विकृत मानसिकता इसे कहते हैं कि सारे पोर्ट गिनाए, केवल गुजरात के गलती से विशाखापत्तनम में गिना गई।
धीरे धीरे,
वहां किसकी सरकार है? विकृत मानसिकता इसे कहते हैं कि अगर जो जो ये कहा जा रहा है, कांग्रेस के प्रवक्ता जो जो कह रहे हैं, यदि यह इतना सत्य है तो कांग्रेस के मुख्यमंत्री उसे क्यों नहीं मान रहे हैं?
अरे प्रभु, गुजरात के 6 पोर्ट का तो जवाब दे दीजिए।
जब वो कह रहे हैं शेल कंपनियों के थ्रू नंबर दो का पैसा आया है, तो कम से कम कैंसिल तो कर देना
मतलब इस देश का प्रधानमंत्री
वो पूरा कर ले, पूरा कर ले।
चाहिए ना, कम से कम प्रोजेक्ट कैंसिल करना चाहिए।
कर ले पूरा।
क्यों नहीं कैंसिल कर रहे हैं? इसीलिए मैं कह रहा हूं दिल्ली में आके चिल्लाना है और अपने पीछे से अपने राज्य में इन्वेस्टमेंट लाना है।
तो इस देश के प्रधानमंत्री और इनकी सारी सरकार, एक मिनट, इस देश के प्रधानमंत्री और इनकी सारी सरकार झुंझुना बजाने के लिए दिल्ली में बैठी हुई है।
वरना बताइए ना क्यों नहीं कैंसिल कर रहे हैं
सब कुछ जो करना है वो राज्यों को कर ले, ये झुंझुना बजवाएंगे और ताली बजवाएंगे, बस यही इनका काम है।
भाई? वो कॉन्ट्रैक्ट राज्यों ने दिया है।
अगर मैं गलत कह रही हूं तो बताइए। इनका सारा काम है अडानी को बचाना। पिछले 2 महीने से केंद्र की मोदी सरकार ने, चाहे सदन के अंदर हो या सदन के बाहर हो, किसको बचाने का काम किया ये जनता बताए।
चलिए अब एक और लाइन बोल दूं, एक लाइन बस, एक लाइन।
सिर्फ और सिर्फ अडानी को बचाने का काम किया।
चलिए, इन्होंने जो अडानी जी की तस्वीर दिखाई वो तो कितने साल पुरानी है, चार महीने पहले किसके बगल में बैठे हुए तस्वीर है?
अडानी जी की, अडानी जी की।
अशोक गहलोत के। बताइए, हमारे किसी मुख्यमंत्री के बगल में है? यही मैं कहना चाहता हूं।
सुधांशु जी, सुधांशु जी, दिक्कत की बात आपके साथ यह है, आप व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी और फेसबुक को पढ़ के ग्रेजुएट बने मुझे लगते हैं।
बोलिए आप। अच्छा बताइए, ममता बनर्जी के भी साथ है।
इस देश के प्रधानमंत्री के साथ, इस देश के प्रधानमंत्री के साथ जितने रिलेशन अडानी के हैं उतने किसी के साथ नहीं है।
हाँ, एक संशोधन कर दूं, ममता बनर्जी के साथ भी है।
ये सर्वविदित है, ये हर व्यक्ति जान रहा है। इससे आप नकार रहे हैं।
अच्छा,
अडानी को अडानी जी बोलने के लिए आप विवश हैं। आप मुझे अडानी पर सवाल पूछिएगा। आप दिल पर हाथ रख के एक बात बता दीजिए, इतने आक्षेप लगे हैं, जाँच होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? हाँ या ना में जवाब दीजिएगा, इधर उधर की बातें मत करिए। हाँ या ना, हाँ या ना, देख लीजिए।
अगर आक्षेप में सब्सटेंटिविटी हो तो होनी चाहिए, कोई कोई जाँच में सब्सटेंटिविटी हो तब होनी चाहिए ना।
हाँ या ना नहीं बता पाएँगे, हाँ या ना नहीं बता पाएँगे।
हाँ या ना बोलता हूं, सुनिए, इन्होंने अडानी जी बोला है, जाके चेक करिए भारत तथा कथित भारत जोड़ो यात्रा में कर्नाटक की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखिए राहुल गांधी जी की। राहुल गांधी से पूछा गया कि अशोक गहलोत वाली वही फोटो दिखा के, तो पहली बार राहुल गांधी जी ने अडानी जी बोला, कहा हमारे राज्य में साठ हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट ला रहे हैं, इसलिए मेरे मुख्यमंत्री जी उनको बगल में बैठा रहे हैं। आप कह रहे हैं साठ हजार करोड़ जो है नंबर दो का आ रहा है।
बेवकूफी की और झूठी बातें मत बोलिए। यहाँ पर आपकी जो ट्रेनिंग है उसके हिसाब से मत बोलिए।
अजब है भाई,
आप झूठ बोलते हैं, आप लगातार झूठ बोलते हैं।
क्यों झूठ क्या बोल रहे हैं? कोई जाके चेक कर ले, इन्होंने कर्नाटक में बोला अडानी जी बोला।
आप वही काम करते हैं जो प्रधानमंत्री मोदी करते हैं। मैं क्यों आपके झूठ में पढ़ूं? आप वही काम करते हैं जो आपके प्रधानमंत्री करते हैं।
अरे न मेरी बात मानिए ना, सब जाके चेक कर लें।
अडानी की जाँच नहीं करेंगे, बाकी सारी गलबहियां करेंगे, सारा जबानी जमा खर्च करेंगे अडानी की जाँच के अलावा।
अडानी जी बोला जब पूछा गया राजस्थान में अशोक गहलोत के बगल की तस्वीर पे।
अडानी पर घेरो तो
प्रश्न पूछिए,
सर अगर आप इतना ही कह रहे हैं तो जेपीसी करा दीजिए ना।
गला सूखने लगता है।
जेपीसी में दिक्कत क्या है? अगर विपक्षी पार्टी उम्मीद कर रही है जेपीसी ज्वाइंट पार्लियामेंट कमेटी कराइए और और उसके बाद 2000 आपको क्या ये डर लग रहा है 2001 में जब स्टॉक मार्केट स्कैम हुआ तब आपकी सरकार की 2003 में भी जेपीसी हुई आप ही की सरकार में जब पेस्टिसाइड्स वाला केस सॉफ्ट ड्रिंक केस हुआ तो अब क्यों नहीं करा रहे?
बहुत अच्छी बात आप,
क्या दिक्कत है?
हाँ
करा दीजिए अगर आप इतने ही सत्यवानी है तो करा दीजिए। और और एक और
जवाब दो।
बहुत बहुत बिल्कुल सही जवाब देते हैं। देखिए ये कह रहे हैं जेपीसी करा दी जाए, किसके आधार पे? चूँकि सेबी, एसबीआई, एलआईसी ने तो नहीं कहा है, हिंडनबर्ग ने कहा है कि वह ये सारी बातें गड़बड़ हुई हैं, जिसके आधार के ऊपर ये लोग कह रहे हैं। हिंडनबर्ग पर अमेरिका की अदालत ने खुद प्रतिबंध लगा दिया है कि वो अब कोई रिपोर्ट नहीं प्रस्तुत कर सकती। मैं पूछना चाहता हूं, भारत के संविधान का वो क्लॉज बताइए जिसमें भारत की ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी किसी विदेशी कंपनी को जो भारत में काम न कर रही हो बुला के अपने साक्ष्य प्रस्तुत कर सकती हो। बता दें ये क्लॉज, मैं विचार करने को तैयार हूं, बताइए।
अंजना जी, अंजना जी, बीस बीच में मत बोलिए, इतना तैश में लाइए, पानी पीजिए थोड़ा, ग्रीन टी
अरे भाई फॉरेन कंपनी को बुला ही नहीं सकते जबरदस्ती। बोलिए।
अच्छा, राहुल गांधी को जो चैलेंज दिया जा रहा है, ये
पीजिए अपनी। नहीं नहीं, एक मिनट
अरे
दो
अंजना जी, नहीं एक मिनट
सुनिए,
दो हाथ का मतलब क्या है?
अंजना जी, एक मिनट मेरी बात सुनिए अंजना जी, एक मिनट।
एक सेकंड, दो दो हाथ का मतलब क्या है?
स्लाइड शो नंबर तीन, ये समझ रही है ये केजी नर्सरी के बच्चे स्लाइडें दिखा रही हैं, स्लाइड एक, स्लाइड दो, स्लाइड तीन।
आप असल में जबानी जमा खर्च करने आते हैं, इधर का झूठ उधर फिट करते हैं, तो आपको लगता है साक्ष्य नहीं लेना चाहिए। आप भी ले आया करिए, आपके पास भी सेक्रेटेरिएट है।
आज के जमाने में,
आप आलसी हैं, आप आलसी हैं, थोड़ा काम किया करिए, शांत रहिए।
आज के जमाने में सबके हाथ में साक्ष्य है,
अब मैं आपको बता देती हूँ असलियत, इनकी प्रॉब्लम क्या है। इनकी प्रॉब्लम क्या है कि अडानी जो है वो ऐसी हड्डी है जो ना निगली जा रही है ना उगली जा रही है। उगल सकते नहीं है क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी के मित्र हैं।
तीन तीन राज्यों में है।
बीच में मत बोलिए, प्रधानमंत्री मोदी के मित्र, अरे उनको ताली बजाने दीजिए, काहे तैर रही है आंखें, हमारे लिए भी ताली बजाने दीजिए, अच्छी बात है, बजाओ बच्चों ताली।
चलिए ठीक,
आपकी बड़ी नजर रहती है मेरी आँखों पर।
आप तरेर रही थी तो दिख गई,
नहीं नहीं, मैं देख रही थी कौन एक अकेला आदमी ताली बजा रहा है, खुशी की बात है।
आप तरेर रही थी तो दिख गई, आप तरेर रही थी तो दिख गई।
नहीं नहीं, आप नजर अपने पे रखिए, आँखों पर नहीं मेरे।
अब सुनिए मेरी बात, इन्होंने अडानी पर कहा, अरे सामने वाले पर रखूँगी, अपने पर नजर कैसे रखूँगी?
हाँ नहीं नहीं, मत रखिए, बेवजह की बात मत कीजिए, सवाल का जवाब दीजिए।
अडानी पर इनकी दिक्कत क्या है कि ये हड्डी है जो ना उगली जा रही है ना निगली जा रही है, निगल सकते नहीं है क्योंकि सारा देश वही सवाल पूछ रहा है कि प्रधानमंत्री मोदी और उनकी सरकार भ्रष्टाचार से घिरे आरोपों के एक व्यक्ति के बचाव क्यों कर रही है, और उगल सकते नहीं है क्योंकि मोदी जी के मित्र हैं, मोदी जी जीने नहीं देंगे इन लोगों को। असलियत ये है, इस असलियत के अलावा और कोई असलियत नहीं अडानी की।
पूछे
आप बोल रही हैं कि आपने ये बोला कि मतलब राहुल गांधी जी को सवाल नहीं पूछने देते, संसद में बोलने नहीं देते। पहले आप उनकी अटेंडेंस चेक करके आइए कि 50% से भी उनकी अटेंडेंस कम है, तो अगर वो संसद में मौजूद ही नहीं होंगे तो बोलेंगे क्या?
अच्छा, इसका जवाब दे देती हूँ, एक क्वेश्चन का जवाब दे देती हूँ। दिक्कत की बात यह है, फेसबुक और व्हाट्सएप को पढ़ना बंद कर दीजिए। किसकी अटेंडेंस कितनी है, अगर अभी मोदी जी की अटेंडेंस बोलूँगी तो बड़े बौखला जाएँगे आप लोग। दिक्कत की बात है, बीच में मत बोलिए, बीच में मत बोलिए।
मिनिस्टर्स की अटेंडेंस नहीं होती है, मिनिस्टर्स की अटेंडेंस होती नहीं है।
अब आप मिनिस्टर नहीं बने तो उसका दुख होगा, मुझे पता है, नहीं बन पाएँगे।
सुधांशु,
सुनिए मेरी बात, मोदी राहुल गांधी जी की सदस्यता एक फिक्स्ड मैच में खत्म करी गई।
अरे भाई मिनिस्टर्स की अटेंडेंस नहीं होती है
आप मेरी बात को अगर आप प्रमाणित कर सकते हैं तो कर दीजिए, मैंने तथ्य आपके सामने रखे हैं। 2019 में उन्होंने कोलार कर्नाटक में एक भाषण दिया, 2021 में व्यक्तिगत रूप से जाके अपना साक्ष्य पेश किया कोर्ट में, वो मामला डॉर्मेंट चला गया। वहाँ का मजिस्ट्रेट बदल जाता है और मजिस्ट्रेट बदलने के बाद जो याचिका करता है वो कहता है मैं अपनी एप्लीकेशन वापस लेता हूँ क्योंकि वो अडानी पर बोल रहे हैं। आपको लगता है ये फिक्स मैच नहीं है? आपको लगता है ये सरकार अडानी के नाम से भाग नहीं रही है? निर्मला सीतारमन जी की आपने एक बाइट दिखाई थी और मैं उस पर बोलना चाहती हूँ क्योंकि बोलना जरूरी है, इस देश की वित्त मंत्री है, शर्म आनी चाहिए उनको। ईडी उनके अंतर्गत है और वो ईडी अडानी को छोड़ के बाकी सबके यहाँ पहुँचता है। ये सवाल मैं आपसे पूछती हूँ, क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस देश की वित्त मंत्री की? अडानी के ऊपर आरोप है स्टॉक स्विंडलिंग का, अडानी के ऊपर आरोप है बेनामी संपत्ति इस देश में लाने का, अडानी के ऊपर आज आरोप है एक चीनी नेशनल की कंपनी को हर सब कॉन्ट्रैक्ट देने का। यह राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है, लेकिन निर्मला सीतारमन जी की ईडी कहीं नहीं जाती। और उस बच्चे ने सही तो कहा, अगर दूध का दूध और पानी का पानी करना है कर दीजिए जेपीसी। काहे होश फाख्ता हो जाते हैं, क्यों गला सूखने लगता है जेपीसी के नाम से?
पूछे
सुप्रिया जी, मेरा सवाल आपसे है कि हमेशा कांग्रेस बोलती है कि लोकतंत्र की हत्या की जा रही है, वहीं विदेशों में हमारे लोकतंत्र की इतनी प्रशंसा होती है, तो क्या सिर्फ नेपोटिज्म से ही लोकतंत्र?
कौन से विदेश में प्रशंसा हो रही है बेटा बताना, एग्जाम्पल्स बताइए।
चाइना का, चाइना बहुत हमारे।
चाइना, चाइना हमारे लोकतंत्र की बिल्कुल प्रशंसा ना करे। चाइना हमारे बारे में जितना कम बोले उतना अच्छा है, क्योंकि चाइना के हाथों, सुनिए अभी दिखाती हूँ, चाइना,
क्योंकि चाइना के साथ करार करके बैठे हैं।
करार की तस्वीरें भी आज दिखाई देती हूं। चाइना की दिक्कत यह है कि 20 जाबाजों की शहादत हो गई तो चीन के लिए देश का चुना हुआ प्रधानमंत्री बिना पलक झिपकाए कहता है, झूठ बोलता है कि इस देश में कोई घुसा हुआ ही नहीं है।
हाँ स्लाइड शो अगला।
और आज वही चाइना हमारे कोर कमांडर लेवल की टॉक्स में यही कहता है, आपका प्रधानमंत्री भी तो यही कहता है। आपको पता है कि पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तक आज हम गश्त नहीं कर पा रहे क्योंकि उसको बफर जोन बना दिया गया है। आपको पता है मोदी जी ने कहा था कि वो लाल आंखें दिखाएंगे चाइना को, लाल आंखें दिखानी चाहिए। झूले पर पींगे ले रहे हैं और जब लाल आंखें दिखाने का वक्त आया तो मोदी जी लाल शर्ट पहन के खड़े हो गए जी हजूरी करने के लिए। ये देखिए महाबलीपुरम में नारियल पानी पिएंगे और जब आया जाबाजों की शहादत का बदला लेने का वक्त तो आपकी आंखों में धूल झोंकने के लिए इक्के दुक्के ऐप बैन कर दिए, लेकिन चाइना को सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर बना दिया। 100 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है आज चाइना के साथ, 100 बिलियन डॉलर का।
जवाब दीजिए सुधांशु जी,
एक तरह से हम चाइना से सामान खरीद रहे हैं, उनको पैसा दे रहे हैं, लो और अतिक्रमण करो।
आ, ये कह रहे हैं, चलिए ये कह रहे हैं इक्के दुक्के ऐप बंद कर दिए।
जवाब दीजिए,
ये बताइए आईफोन 14 पहला आईफोन है जिसमें 25% भारत में बने हैं, ये चाइना से शिफ्ट होके आया है, ये इक्का दुक्का ऐप है। और हम एक और बात भी कहना चाहते हैं, मगर कर्नाटक में उसी एप्पल की फैक्ट्री में तोड़फोड़ की जाती है उस ढंग की ट्रेड यूनियंस के द्वारा, सिर्फ उसी फैक्ट्री में जो चाइना से शिफ्ट होके आई है।
100 बिलियन डॉलर ट्रेड डेफिसिट का जवाब दीजिए। लगातार झूठ बोलेंगे। 100 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट,
इससे मैं बच्चों से कहना चाहता हूं, समझिए इस देश में इकोसिस्टम क्या काम कर रहा है। और इन्होंने एक और बात कही, झूला।
डेटा तो आप ही का है 100 बिलियन डॉलर का, उसका जवाब दे दीजिए।
अरे भाई आप आपने आपने अपने जवाब दीजिए।
क्या बच्चों को बरगलाते हैं हर बार पे?
अरे कौन बता रहे हैं, चलिए अच्छा चलिए बता देते हैं, उसका भी जवाब देते हैं।
100 बिलियन डॉलर ट्रेड डेफिसिट कैसे हुआ उसका जवाब दीजिए। जलेबी मत बनाइए, सीधा जवाब दीजिए, जलेबी ना बनाइए।
अरे जलेबी नहीं, अरे आप काहे बोल रहे हैं, जलेबी नहीं झूला झुलाते हैं। आइए झूला झुलाते हैं, बताते हैं, सुनिए।
अरे झूला ये झूल रहे हैं, झूला ये झूल रहे हैं प्रभु, झूला आपके आका झूल रहे हैं।
अरे वही,
ये देखिए मोदी जी चीन जी के साथ झूला झूल रहे हैं, पींगे।
हाँ मैं बता रहा हूं, देखिए मोदी जी ने बैठ के जो झूला झुलाया, मैं बताता हूं।
ये देखिए ये झूला झूल रहे हैं, खूब पींगे बढ़ रही हैं।
अरे हो, अब आप बोल चुकी मैडम देवी जी, अब आप बोल चुकी, मुझे बोलने दीजिए मान्यवर।
ये देखिए झूला, अरे देखिए झूले की बात कर रहे हैं, झूला झूला झुलवाइए।
हाँ झूला ही बता रहा हूं। अरे झूला किधर जा रहा है, झूले की पैंक बता रहे हैं।
ये देखिए महाबलीपुरम में शहनाई सुनते हुए नारियल पानी पी रहे हैं।
मोदी जी ने आज, ओहो, अरे वो भी बता रहा हूं, महाबलीपुरम भी क्यों ले गए थे वो भी आपको बताता हूं।
यार ये भी देखिए नारियल पानी पी रहे हैं, शहनाई सुन रहे हैं।
एक थोड़ी सीरियस बात भी फिर देखिए, स्लाइड शो बंद करिए तो बताएं ना।
ये देखिए डालिए इधर नजर जरा सब लोग। अब आगे बोलिए,
अब सुनिए, घबरा नहीं रहे,
स्लाइड शो से आप घबरा रहे हैं, कोई बात नहीं, अच्छी बात
जवाब सुन लीजिए
बच्चे हैं, केजी के
है।
सुप्रिया जी, जवाब
नहीं है, स्लाइड दिखानी है, जिसे जो थोड़ा कम समझदार होता है वो दिखाता है स्लाइड।
अगर आप कम आलसी होते तो आप भी थोड़ा करके आते हैं, थोड़ी तैयारी आप भी करके आते। आप स्टूडेंट वैसे हैं जो दूसरा पढ़ लेता तो उसको कहता है काहे इतना पढ़ रहे हो, सब आ जाएगा, हो जाएगा मैनेज। अरे ठीक है चलिए कोई बात नहीं, चलिए चलिए बात बोलिए, आगे की बात बोलिए।
सुनिए, दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती है, जिसको सब जानकारी होती है उसे दिखाने की जरूरत नहीं पड़ती।
100 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट कैसे आया?
अब बताता हूं, हाँ मैं जवाब देखिए, अब रिपीट हो रहा है साहब ये, अब स्लाइड के साथ साथ रिपीट भी हो रहा है भाई, वो टेप रिकॉर्डर की तरह।
100 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट।
जवाब सुनिए सुप्रिया जी।
अब सुनिए, अब मैं बताता हूं, चीन के साथ आज डिप्लोमेटिक स्थिति क्या है, मैं पूछना चाहता हूं। चीन के साथ तीन देश बताइए, दो देश हैं, नॉर्थ कोरिया, पाकिस्तान, एक चीन के उस तरफ, एक चीन के तरफ, झूला झूलो, North Korea Pakistan, North Korea Pakistan. हाँ, तीसरा एक हमारे देश के अंदर है जो वो सारी बातें जो चीन कहना चाहता है वो सारे के सारे लोग चीन के कहते हैं। और मैं बता रहा हूं, महाबलीपुरम जानते क्यों ले गए थे मोदी जी? आपको पता है महाबलीपुरम में नहीं, सुनिए, आपको ये जानकारी भारत के बारे में जानकारी होनी चाहिए कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी को, इसलिए कोई आज तक महाबलीपुरम चाइना को नहीं ले गया।
नारियल पानी पीने।
वहां पे एक बड़े राजा हुए थे जो कि बौद्ध भिक्षु बने, जो कि चाइना में गए, उनका नाम था बोधिधर्मा। चाइना में बने दामो, और दामो वो थे जो जैन बुद्धिज्म के पैट्रियार्क मारे गए, जिसके लिए एक चाइनीज थिंकर हुशी ने कहा, India has culturally controlled and dominated China for more than 2000 years without sending a single soldier across the border.
सौ बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट, सवाल ये था।
Mahabalipuram से के लोगों को चीन गुरु मानता था, इसलिए दिखाने लगे थे हैसियत में, देख भाई हम गुरु हैं यहां के, आपको पता नहीं था।
अरे सौ बिलियन डॉलर के ट्रेड डेफिसिट पर बात करिए, वो औकात नहीं है आप लोगों की, उस पर बोल नहीं पाएंगे, ना पता
अब ट्रेड डेफिसिट पे बताता हूं। अब देखिए, रिकॉर्ड, रिकॉर्ड मत
अगला सवाल, अगला सवाल
है आंकड़ा, दिक्कत की बात ये।
बताइए, मेरा ये
पूछिए।
मेरा सवाल
रिकॉर्ड नहीं बनाइए।
सौ बिलियन डॉलर के ट्रेड डेफिसिट पर सवाल था, सारी जलेबी बनाकर
मेरा सवाल सुप्रिया मैम से है।
सुप्रिया जी आपसे सवाल पूछ रहे हैं।
इमरती बना के यहां आ गए।
मेरा सवाल सुप्रिया मैम से है। मैम, आप बोलती हो कि राहुल गांधी को बोलने नहीं दिया जाता, तो राहुल गांधी को तो बोलने ही नहीं, बोलने ही नहीं आता है। पूरा देश टकटकी लगा के देख रहा है कि राहुल गांधी को बोलने कब आएगा। कभी आलू से सोना निकाल देते हैं तो कभी पूरा मोदी समाज को टारगेट करके अपना सदस्यता गंवा बैठते हैं। उनको कब बोलने आएगा?
बहुत बढ़िया सवाल किया है तुमने, और जिस व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी को पढ़ के आए उस पर भी तुम्हें ज्ञान बताती हूं। नीरव मोदी, ललित मोदी और नरेंद्र मोदी पर आक्षेप था। ना नीरव मोदी ओबीसी है, ना ललित मोदी ओबीसी है। ओबीसी महासभा ने नड्डा जी को लीगल नोटिस भेजा है कल परसों रात को, लीगल नोटिस भेज के कहा है आप हमारा अपमान कर रहे हैं ऐसे भगोड़ों और चोरों के साथ हमारा नाम लेकर।
अच्छा, ओबीसी महासभा तो मैं पहली बार सुन रहा हूं,
ये ओबीसी महासभा ने चिट्ठी लिखकर लीगल नोटिस भेजा है, आइंदा के लिए जान लेना, चोर को चोर कहा जाएगा। और नीरव मोदी और ललित मोदी इस देश का पैसा चुराकर भाग गए। राहुल गांधी जी के बारे में आप बोल रहे थे, सुन लीजिए, ये जो आलू सोना वाला बयान तुमने व्हाट्सएप पर देखा ना, वो इनके सहकर्मी की काबिलियत थी। और सुन लीजिए क्या था वो बयान मोदी जी ने दिया था, राहुल जी उसको बता रहे थे कि कैसे मोदी जी ने कहा, इन्होंने क्लिप काटी और वो चर्चित कर दिया। मैं आप लोगों से पूछती हूं एक सवाल, आप लोगों से एक सीधा सवाल पूछती हूं, अमित आंखें बंद करिए और अमित मालविया का नाम बताइए, क्या आता है आपके मन में? और क्या है बीजेपी IT cell, क्या है? फेक न्यूज की सबसे बड़ी फैक्ट्री। उस जगह से निकले हुए फेक न्यूज को, प्लीज बीच में मत बोलिए, उस जगह से निकले हुए फेक न्यूज को ब्रह्मा का सत्य मत मानिए, क्योंकि वहां से निकली हुई अधिकांश बातें झूठ होती हैं।
ये आपके मन में आता है सर।
और ये मैं नहीं कह रही हूं, ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स ने लिखकर कहा है मैनिपुलेटेड मीडिया। तो जो राहुल गांधी जी का सोना से आलू वाला बयान है वो उनका नहीं है, वो मोदी जी को कोट कर रहे थे जिन्होंने राजकोट में यह बयान दिया था। आपकी जानकारी आज से दुरुस्त हो जाए, आपको बता दे रहे हैं।
चलिए चलिए, अब मैं एक छोटा सा एक बयान में कोई ये विवाद नहीं कर सकती है।
छोटा सा जवाब, छोटा सा जवाब।
2019 के चुनाव के समय वो राजस्थान में गए और कांग्रेस के एक बहुत बड़े नेता थे कुंभाराम जी, उनके नाम पर कांग्रेस ने योजना चालू की थी और वो एक नहीं तीन बार बोल गए कि मैं इन सरकार को बधाई देता हूं कि उन्होंने कुंभकर्ण योजना शुरू की थी। अब कोई भारत के बारे में सोच सके कुंभकर्ण के नाम पर हो सकते थे।
आपके पास तथ्य है इसका?
हाँ, इसका तो वीडियो अवेलेबल है, आप दिखाइए, आप दिखाइएगा अगर कुंभकर्ण योजना नहीं भाई।
दिखाइए, निकालिए, निकालिए, अभी आप निकाल, मैं क्यों निकालूंगी? तथ्य आप लगाते, मैं क्यों निकालूंगी?
अरे भाई तथ्य क्या, हम तो कह रहे हैं कुंभकर्ण योजना नहीं बोला था, आप कहिए नहीं बोला, बोलिए नहीं बोला था, नहीं बोला था, बोलिए ना, तथ्य नहीं बोलिए, नहीं बोला था, बोलिए नहीं बोला था, नहीं बोल पाएंगे,
देखिए, अगर इस तरह की, मैं आपको, मैं तो तथ्य के साथ बात कर रही हूं, मैं तथ्य के साथ बात करती हूँ। इस देश के प्रधान, चिल्लाइए मत, बदतमीजी मत करिए। आप बदतमीजी पे उतर आए तो थोड़ी बदतमीजी मैं भी, धृष्टता मैं भी करूंगी।
बदतमीजी नहीं सर, देखिए ये गलत बात, कुंभकर्ण बोला था।
अब आप बार बदतमीजी कर रहे हैं तो मैं भी करूंगी।
अच्छा विश्वेश्वरैया नहीं बोल पाए थे, ये तो सच है ना, बोल पाए थे विश्वेश्वरैया।
अरे भैया छोड़ दीजिए, अरे बेटी बचाओ,
और अगर पूरा नाम बोलना पड़ जाता मोक्ष गुंडम विश्वेश्वरैया तो, तो पता नहीं क्या हो जाता।
एक मिनट अंजना जी, नहीं एक मिनट रुक जाइए। इन्होंने बोला थोड़ा मैं भी तो इनकी झूठ का पर्दाफाश करूं।
अच्छा बोलिए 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 बोलिए।
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ तो सुना था, बेटी बचाओ बेटी पटाओ नहीं होता था भैया, ये सुन लिया। 140 करोड़ लोग हैं इस देश में, 140 करोड़। उस 140 करोड़ लोगों के देश में 600 करोड़ वोटर मिल जाते हैं मोदी जी को। कबीर, गुरु नानक और विवेकानंद अलग-अलग सदियों में पैदा हुए लोग एक साथ बैठकर चर्चा करते हैं और हर उस जगह जहां मोदी जी जाते हैं वहां से उनका पुराना नाता हो जाता है। बांग्लादेश जिसको हम सपोर्ट कर रहे थे उसके लिए भी कहीं क्रांति कर रहे थे। तो झूठ की दुकान आपकी है, झूठ का पुलिंदा आप रचते हैं, फेक न्यूज की फैक्ट्री आप चलाते हैं, आपके लोग फेक न्यूज के लिए जाने जाते हैं। मुझे इस तरह की बातें
ठीक है, एक दो
अच्छा ये
मत बताइए।
जल्दी छोटे प्रश्न, छोटे
इतने बड़े सच्चे
बेटी बचा, बचा,
प्रश्न,
हैं, एक मिनट, एक लाइन, ये इतने बड़े सच्चे हैं, सुनिए, ये इतने बड़े सच्चे हैं, ये कहते हैं ठंड है नहीं, ये तो तुम सोच रहे हो इसलिए इतना सच्चा देख देख के गच्चा खा रहे हैं भाई।
बचाओ बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ बेटी पटाओ, बड़ी बात कर दी भाई। हम तो आप तो इतने सच्चे की ठंड है नहीं, लोगों की उम्र बढ़ रही है इसलिए ठंडक लग रही है। बादल आ गए तो रडार देख नहीं पाएगा।
अच्छा वो उम्र तो राहुल गांधी की 50 के ऊपर हो गई भाई, युवा है अभी भी।
ये ऐसे ऐसे तथ्यों के मालिक हैं, ये ऐसे ऐसे तथ्यों के मालिक हैं भैया। मोदी जी कहते हैं बादल आ गए तो रडार नहीं देख पाएगा। और क्या आप लोगों को ठंडक नहीं लग रही है, उम्र बढ़ रही है आप, ये मेरे नहीं शब्द हैं, ये आपके आका के ही हैं, जस्ट फॉर your information.
Trivedi sir,
आका आप क्या होते हैं?
अरे आपके आका हैं।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, हो गया।
त्रिवेदी सर, मेरा सवाल आपसे है कि जहां पर हिंदुस्तान में भारत जोड़ो यात्रा के दौरान राहुल गांधी जी ने इतना ज्यादा हिंदुस्तान में एक दूसरे को जोड़ने की मतलब कोशिश भी की और सब जुड़े भी, सबने देखा सोशल मीडिया पे हर जगह पर। उन्होंने अगर बाहर जाके कोई मानहानि मामला उन पर दर्ज हुआ, फिर उन्हें तुरंत ही कि कुछ सालों बाद मतलब केस चला और उनकी पार्लियामेंट मेंबरशिप रद्द कर दी गई। लेकिन बिल्किस बानो का जो मुद्दा है वो कब से चला आ रहा है, लेकिन उसके रेपिस्ट को और हत्यारों को रिहा कर दिया गया, ऐसा क्यों सर?
हाँ मैं जवाब देता हूं,
शाबाश शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
और बीजेपी की सरकार में ही क्यों सर?
पहले बिल्कुल बताता हूं, बता रहा हूं। देखिए ऐसा हुआ, कि राहुल गांधी जी की यात्रा में उन्होंने बहुत लोगों को जोड़ा। अब थोड़ा सा टाइम लग जाएगा, बोल तो देता हूं। केरल में वहां से शुरू किए दोनों, उस पर स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं।
बिल्किस बानो पे जवाब दे दीजिएगा, सवाल वही है। जैसे 100 बिलियन डॉलर नहीं दे पाए थे, इस बार बिल्किस बानो पे जरूर बोल दीजिएगा।
अरे स्टेप स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूं। बिल्किस बानो, चलिए बिल्किस बानो को पहले देता हूं।
औरतों का मामला है, हर लड़की यहाँ पे बदलेगी।
बिल्किस बानो के जो आरोपी थे वो चौदह साल जेल काट के आए। इमराना एक लड़की थी जिसके ससुर ने उसके साथ बलात्कार किया और मौलवी ने फतवा दे दिया कि आज से वो अपने ससुर की पत्नी और बेटे अपने पति की मां हो गई। कोई बोला था उस पर? गिरजा टिक्कू पे क्यों नहीं बोले जिसका बलात्कार करके काट दिया गया आरे से? यह बताइए, सुनिए,
आपकी दिक्कत क्या है
बैठ जाइए,
कश्मीर में हजारों हजारों लड़कियों कहा गया छोड़ के चले जाओ, और उसके बाद वो चौदह साल की सजा का है।
सुधांशु जी? दिमागी नहीं, नैतिक दिवालियापन है, नैतिक दिवालियापन है।
बताओ इमराना के फतवे वाले कितनी सजा हुई, इमराना के फतवे वाले को कितनी सजा?
एक औरत होने के नाते मैं कह रही हूं, आपके नैतिक दिवालियापन पर मुझे दुख होता है, आपके नैतिक दिवालियापन पर मुझे बड़ा दुख होता है, बहुत दुख होता है।
अरे दुख आप पे हो रहा भाई। इमराना वाला तो जलवाए जलाल से मौलवी रहा, मौलवी मुफ्ती मुकर्रम चू नहीं बोल सकती है।
ये लोग हमारे सार्वजनिक जीवन के लोग हैं, जो आज बिल्किस बानो के लोग आजादी की लड़ाई लड़के आए हैं, जो उनको आप माला पहनाते हैं, क्या बात करते हैं आप?
अच्छा चलिए, अच्छा चलिए, आजादी की लड़ाई आजादी की लड़ाई बात कर रहे हैं और आप सुनिए, अब सुनिए, अब बोले,
आपके एमएलए कहते हैं, आपके एमएलए कहते हैं वो संस्कारी हैं, क्या बात करते हैं आप? रेपिस्ट को आप संस्कारी बुलाइएगा, शर्म आनी चाहिए आपको। As a public life figure आपको हाथ उठा के कहना चाहिए, शर्म आनी चाहिए आपको।
ओहो, जिन लोगों ने कहा कि कश्मीर से हिंदुओं छोड़ के चले जाओ, अपनी बेटियों को यहां छोड़ जाओ, उनको प्रधानमंत्री कार्यालय में बुला के सम्मान करवाइएगा, शर्म आनी चाहिए आपको उसके ऊपर।
कालिख पोछिए अपने मुंह पर, अपने मुंह पर कालिख पोतिए आप, पहले अपने मुंह पर कालिख पोतिए, शर्म आनी चाहिए आपको। पता नहीं आप एक बेटी के बाप है कि नहीं है, अगर होते तो उस तरह की मूर्खता की
यह बात हजारों हजारों के पोस्टर लगा के कही गई भाई,
ठीक है, कुछ प्रश्न
बातें नहीं करते।
आपसे कह रहे हैं
लेते हैं, एक सेकंड प्लीज। हाँ, पूछिए
एक रेपिस्ट के लिए आप कह रहे हैं
हेलो मैम, सुप्रिया मैम, मेरा प्रश्न
पूछिए, जल्दी पूछिए,
चौदह साल का वनवास काट
आपसे है, मैम मैम मैम
पूछिए पूछिए
कर आए हैं,
मैम मैम
पूछिए
क्या बात करते हैं आप?
प्रश्न
पूछिए, एक
शर्म आनी चाहिए आपको।
ये है कि जब आप बार बार अडानी जी को टारगेट कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अडानी जी इतने खराब आदमी हैं और बीजेपी उनको बचा रही है, तो सबसे पहले जब जहां जहां आपका उनका कॉन्ट्रैक्ट है आप क्यों नहीं कैंसिल कर देती हैं?
कैंसिल कर दीजिए ना,
दूसरी बात आप दोनों से है, जब बात आती है एनपीएस और ओपीएस की तो वहां पर केंद्र और क्या नाम है जो विपक्षी पार्टियां हैं सब अलग अलग हो जाती हैं। जब बात आती है किसी सांसद की, विधायक की सैलरी बढ़ाने की या उनकी पेंशन की, तो उस पर सब एक सहमति हो जाती है। तो ऐसा क्यों, आप क्यों जनता का
ठीक,
नहीं, एनपीएस और ओपीएस पर मैं जवाब दे देती हूँ। हमारी तीन जगह सरकार है, हिमाचल में, राजस्थान में और छत्तीसगढ़ में। लोगों की डिमांड है कि ओल्ड पेंशन स्कीम लागू करी जाए और हमने अपने तीनों राज्यों में वो लागू करी है। इनके घोर विरोध और इनके पैसे पर कुंडली मार के बैठने के बावजूद, एक मिनट चुप रहिए, पूरा बोलने दे फिर आप
उनको मिली नहीं है ना मैम अभी तक।
बैठ जाइए, बैठ जाइए,
बोलिएगा। बोलने के बावजूद आपने अडानी पर कहा, हम क्यों कैंसिल करें भाई? अडानी के लिए रूल्स जिस सरकार ने बदले वो कुछ नहीं करेगी, वो हाथ पर हाथ धर के झुंझुना बजाएगी और हम हर जगह कैंसिल करें।
हम क्यों कैंसिल करें?
हमने तो एक फेयर तरीके से एल वन बिडिंग कराई थी, ये करा ले।
ओहो, अपने में फेयर है, हमारे यहां फेयर है,
इन्होंने हर उस व्यक्ति का जो एनसीएलटी के माध्यम से अडानी को एसेट मिला उसके खिलाफ ईडी और सीबीआई थी, ट्रैक रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए। क्यों ऐसा करते हैं ये, पूछिए इनसे ये बात।
इनके यहां फेयर में एल वन वो हो गया जिसके पीछे ईडी और सीबीआई थी। कितना बढ़िया तर्क दिया कि इनके यहां कॉन्ट्रैक्ट में, ये बताइए आप क्या करें?
क्या मूर्खता की बात कर रहे हैं आप? सुनते नहीं है क्या या समझ में नहीं आता है? क्या बोल रहे हैं आप?
अच्छा ये बताइए, अगर ईडी सीबीआई तो वो कॉन्ट्रैक्ट किसने दिया?
आप क्या बोल रहे हैं? मैंने क्या बोला? एल वन बिडर समझते हैं ना आप?
केंद्र सरकार ने या राजस्थान सरकार ने?
अच्छा, एल वन बिडर को जानते हैं ना? एल वन बिडर जानते हैं ना आप? समझते हैं, समझते हैं एल वन बिडर?
हम ये कह रहे हैं राजस्थान सरकार ने दिया है कि उन्होंने दिया?
अगर समझते होते तो ये बात नहीं करते। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो एल वन बिडर तो इसमें भी थे, जो भारत सरकार में कॉन्ट्रैक्ट मिले उसमें भी एल वन मिले।
एल वन बिडर नहीं थे प्रभु, एनसीएलटी के एसेट में नहीं थे।
मैं इसीलिए तो कह रहा हूं आपसे। अच्छा तो कैंसिल कर दीजिए ना।
एनसीएलटी के कितने एसेट दिए गए? हम कैसे एनसीएलटी के एसेट तो आप कैंसिल करिएगा।
क्यों? अरे भाई आप कह रहे हैं राजस्थान सरकार ने दिया कॉन्ट्रैक्ट की केंद्र सरकार ने दिया है।
सरकार में ये रहेंगे और झुंझुना बजाएँगे। नौ साल से झुंझुना बजा रहे हैं।
ओहो, अच्छा चलिए कैंसिल नहीं करिए तो जमीन क्यों दे दी?
हाथ उठाइए, ऐसे झुंझुना बजाइए। नौ साल से बजा रहे हैं, नौ साल से बजा रहे हैं, अभी और बजाइए।
नहीं जमीन क्यों दे दी भाई? अरे तीन तीन जगह झुंझुना बज रहा है, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, केरल में।
अगला प्रश्न जल्दी से, ठीक है सुधांशु, सुधांशु पूछिए जल्दी पूछिए।
केंद्र सरकार में झुंझुना आप बजा रहे हैं और सवाल मुझसे पूछ रहे हैं।
मेरा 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 सवाल सुधांशु जी से है, क्या अडानी को पांच पांच एयरपोर्ट जो है वो दे दिए गए जबकि नियम दो का था?
हाँ
ठीक है, वो नियम जो है अडानी जी के लिए बदल दिए गए। आपको नहीं लगता कि यजमान की तरह कुछ आप ज्यादा जान दान दक्षिणा जो है सरकार दे रही है?
ये किसने बताया कि नियम दो का था?
दो का नियम था। राहुल गांधी जी अपने राहुल गांधी जी बाकायदा
ऑफकोर्स था, ऑन रिकॉर्ड धोखा था।
आप सुनिए,
फाइनेंस
वीडियो जारी कर रहे हैं,
मैं मैं
मिनिस्ट्री और नीति आयोग
बता रहे हैं,
आपको बात
ने दोनों ने आपत्ति
क्या वो
बताता हूं।
जताई थी,
अब सुनिए
गलत बोल रहे हैं क्या?
इसकी जानकारी सही है।
सुनिए सुनिए, जिस जमाने में एयरपोर्ट इनके जमाने में दिए गए तो कहा जाता था जिसके पास एयरपोर्ट का एक्सपीरियंस हो बताइए, बताइए दोनों कंपनियों के पास था एयरपोर्ट का एक्सपीरियंस?
बैठ जाओ,
दिल्ली बॉम्बे दिया गया था, पूछो।
अरे आपके नियम बनाते समय जो रूल था उसको आपने रातों रात बदला और अपने अपने मंत्रालय के अगेंस्ट जाकर फाइनेंस मिनिस्ट्री और नीति आयोग दोनों ने लिखित में कहा था ये गलत है, आपने वो रूल बदला।
अरे भाई मैं आपके नियम की बात कर रहा हूं, होता क्या है देखिए,
इसको आप इस सत्य को नहीं नकार सकते। पूछेगा अपने मंत्री से जाकर।
अब मैं बताता हूं जो ये बात कहना चाहती वो क्या होता है।
चलिए,
आपको पता है इस देश में सबसे बड़ी कार की कंपनी कौन है?
जो मैं कहना चाहती हूं, अरे भैया जो मैंने कहना चाहती थी कह दिया।
मारुति। मारुति का ओनर कौन था? गांधी परिवार। बोलिए था कि नहीं? जब मारुति बनी और उसके बाद पूरा 1980 का दशक मुझे याद है कि जब जब, अब देखिए लगातार डिस्टर्ब करें, जब
बिल्कुल भी नहीं, मूर्खता की बात करते हैं। आपकी आरएसएस की ट्रेनिंग बड़ी अच्छी हुई है, आप बेधड़क होकर झूठ बोलते हैं।
बीच में मत बोलिए, मैं मौका दूँगी इसके बाद।
जब देखिए बीच में नहीं बोल रहे थे, जब जब बजट आता था 80 के दशक के सारे बजट चेक कर लीजिएगा, हजार सीसी से ऊपर की कारों के ऊपर टैक्स लगता था, उनके नीचे नहीं, क्योंकि मारुति 800 सीसी की होती थी।
आरएसएस की ट्रेनिंग इनकी बड़ी अच्छी है।
चूंकि वो कांग्रेस का प्रथम परिवार के हाथ में थी, इसे कहते हैं देश का पैसा अपने में कर लेना। और मैंने मान लिया, चलिए आप अडानी के खिलाफ हैं, आज तक बताइए किसी विदेशी कंपनी के खिलाफ रही हो? बोलिए। हमने तो बहुत विदेशी कंपनियों का विरोध किया, हर विदेशी कंपनी के साथ।
इतनी सुधांशु जी,
सुनिए, ये उस जमाने में यूनियन कार्बाइड के साथ उन्नीस सौ चौरासी में एंडरसन को भगाया, यूनियन कार्बाइड का पक्ष लिया। उसके बाद ये
अंजना जी अब मैं बोल लूं
आ रही हूं,
बोफोर्स के साथ,
थोड़ा।
पूरा कर लेंगे।
उसके बाद ये हॉविट्सर के साथ, उसके बाद ये अगस्ता वेस्टलैंड के साथ, उसके बाद ये बीबीसी के साथ, उसके बाद वो हिंडनबर्ग के साथ, हमेशा विदेशी कंपनी के साथ खड़े होकर भारत के खिलाफ क्यों बोलते हैं?
हाँ, एक देश के नाम प्रवचन देंगे तो कहां से सुनेंगे।
एक बार बताइए किसी विदेशी कंपनी के खिलाफ बोला हो, बोलिए।
पीएम भी कह रहे हैं 24 से पहले विपक्ष और विदेशी लोग एकजुट होकर सरकार के खिलाफ, देश के खिलाफ बोल रहे हैं।
पीएम ने कुछ भ्रष्टाचार पर बात करी थी, हाँ देखना चाहिए।
एक और स्लाइड।
सारे भ्रष्टाचारी एक मंच पर। इस तस्वीर में कौन कौन है? नरेंद्र मोदी जी के साथ 40% पेसीएम बोम्मई, येदियुरप्पा, ललित मोदी, जॉब स्कैम करते हुए सुवेंदु अधिकारी, जो अब ऐसी वॉशिंग मशीन से ऐसी गंगा में गोता निकल के आ गए जो भारतीय जनता पार्टी चलाती है, ऐसा सर्फ जिससे सारे दाग धब्बे धुल जाते हैं। इसमें इनके साथ गौतम अडानी परम मित्र हैं, इसमें इनके साथ हेमंतो बिस्व शर्मा है, उनके ऊपर शारदा स्कैम था। इसमें इनके साथ, ये तो बड़ी अच्छी बात है भाई, अभी मेघालय में चुनाव हुआ, कॉनराड संगमा को इन्होंने बोला चुनाव होते ही स्पेशल सुप्रीम कोर्ट का टास्क फोर्स गठित करेंगे। इतने भ्रष्टाचारी हैं, चुनाव होते ही तुरंत पहुंच जाते हैं सांगमा के साथ सरकार बनाने के लिए। इसमें इनके साथ नारायण राणे और रघुवर दास है। एजेंसीज इनके खिलाफ कब एक्ट करेंगी अंजना जी, ये भी तो सवाल पूछना चाहिए ना। इन सबके खिलाफ केसेस है। आपने सुना इनको किसी केस के लिए, किसी सुनवाई के लिए बुलाया गया, इनको प्रताड़ित किया जा रहा है। चौगुना हुआ है ईडी का केस 2014 के बाद और पंचानबे प्रतिशत केसेस विपक्ष के खिलाफ है, क्योंकि आपके अपने लुटेरे जो यहां पर बैठे हुए हैं या जो लोग देश छोड़ के भाग गए उनको आप वापस नहीं बुला ला रहे हैं। आप मेहुल भाई मेहुल भाई करते रह गए, इंटरपोल ने नोटिस ही विड्रॉ कर ली। आप मेहुल भाई करते रह गए, ललित मोदी ऐसा चोर जो इस देश का भगोड़ा है वो विदेश से धमकी दे रहा है सांसद को, एक पब्लिक लाइफ के फिगर को। ये आपने चोरों का हौसला बढ़ाया है। क्या बात करते हैं आप? मेहुल भाई, ललित मोदी, नीरव मोदी, सब इनको चकमा देकर भाग जाते हैं। ये बेचारे हाथ मलते रहते हैं। क्यों?
और पीएम ने कहा कि हम जैसे हनुमान जी ने राक्षसों से कठोरता से लड़ा, वैसे ही हम भ्रष्टाचारी।
क्योंकि मिली भगत है।
हाँ मैं बता रहा हूं, अब मैं बिल्कुल मैं अपेक्षा करूंगा जिसी शांति से मैंने सुना उसी शांति से ही हमें बोलने देंगी।
अब तो इतने सालों से आपकी सरकार है।
ये जितने लोगों की बात बता रहे हैं, मैं एक पहले एक सिंपल बात कहता हूं, सबको समझ में आती है। कोई लॉन्ग टर्म लोन लेता है अगर, तो दो साल का लेता है, चार साल का लेता है, मिनिमम दस साल का। आप अगर हाउसिंग लोन लेते हैं दस, पंद्रह या बीस साल का, किस जमाने में लोन लिया गया होगा अच्छी तरह समझ सकते हैं। ये सोलह मई दो हज़ार चौदह से पहले एक कागज दिखा दें जो उनके खिलाफ हो। केसेस हमने शुरू किए, ईडी की कार्रवाई हमने शुरू की, विदेश तक जाकर हम लड़े, और जो विदेश में गए हुए लोग हैं बाईस हजार करोड़ रुपए की उनकी भारत की संपत्तियां हमने जब्त की हैं। मैं इनसे चुनौती से कहता हूं, एक केस दिखा दें। हां, लेटर है विजय माल्या का, मनमोहन सिंह जी को धन्यवाद ज्ञापन करते हुए कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने मेरा लोन रिजेक्ट कर दिया था, मगर आपकी संस्तुति के बाद मुझे वो लोन मिल गया है। यह धन्यवाद ज्ञापन का लिखित में प्रमाण अवेलेबल है।
लिखित में प्रमाण एक और है अंजना जी, अंजना जी एक मिनट, अंजना जी एक मिनट, लिखित में प्रमाण हम भी बोलना चाह रहे हैं जरा।
इससे के पहले कि हम आगे चले, 24 में आपका एजेंडा क्या है आप दोनों बताइए, क्योंकि आज छात्र यहाँ पर है, थोड़ा पता चले 24 में आपका एजेंडा क्या होगा, एक एक करके।
लिखित में प्रमाण एक मुझे दस सेकंड का लिखित में प्रमाण एक और है। विजय माल्या ने जब देश छोड़ के भाग रहा था तो एक थैंक यू सर्टिफिकेट सबसे पहला अरुण जेटली जी को लिखा था। मेहुल चौकसी और नीरव मोदी के खिलाफ लगातार विपक्ष से चिट्ठियां गई, प्रधानमंत्री कार्यालय में कार्रवाई क्यों नहीं हुई, उसको क्यों भागने दिया गया?
ठीक है, अब एजेंडा बताइए और ये बताइए, ये बत...
आप कहिए भाग जाओ भैया, चुपके से भाग जाओ, हम कुछ नहीं करेंगे। ये आपकी असलियत है।
ठीक है, एजेंडा, एजेंडा बताइए, 24 का एजेंडा क्या है?
नौ साल से सत्ता में वापस ले आइए ना एक आदमी को।
पीएम ने राष्ट्रवाद, बजरंग बाण, बीते दिन जो कुछ कहा है, करप्शन, नेशन फर्स्ट, एजेंडा क्या है आपका?
आइए चलिए, मैं एक और बात कहता हूं, इनको बहुत ताव आ रहा था तो ललित मोदी के खिलाफ मुकदमा कर दें, कर देना, उसमें बहुत गलत बोला है।
आप ये जो मटक मटक के बोलते हैं, आप क्या करने के लिए बैठे हैं सरकार में?
ओहो ओहो, और वो चटक चटक के बोलते हैं तो कुछ नहीं, देखो भैया तो, तो कुछ नहीं होता है।
आप सरकार में क्या करने के लिए बैठे हैं? ललित मोदी के खिलाफ भी मुकदमा हम कर दें, नीरव मोदी जो भाग गया उसके खिलाफ भी हम लड़ रहे हैं, तो आप क्या करने के लिए बैठे हैं?
कारण ये है, मैं जानते क्या हुआ था, अरे ललित मोदी का पासपोर्ट नहीं इंपाउंड करवा पाए थे इनके जमाने में, ऐसी मिली भगत थी इन लोगों की।
जलेबी बनाने के लिए? कोई जलेबी अलेबी बनाने की दुकान खोल रहे हैं क्या कि यहां पर प्रैक्टिस कर रहे हैं? ये बताइए पहले। हमें लगता है जलेबी बनाने की दुकान खोल रहे हैं।
एजेंडा कुछ है या बस यही चलता रहेगा फुटबॉल?
अरे नहीं नहीं, नहीं सुनिए, हमारा एजेंडा तो बहुत साफ है, तीन चीजें,
कुछ है क्या है?
अडानी को बचाना है और इसके अलावा क्या एजेंडा है?
जन कल्याणकारी कार्य, भारत का विकास और आत्मगौरव, तीनों चीजें।
अडानी को बचाना है,
और इनका केवल यह है
अडानी को बचाना है।
रुक जाइए प्लीज।
मोदी हटाओ।
इनका केवल यह है, पहले आपस में लड़ो, मोदी से तो बाद में लड़ेंगे, पहले आपस में लड़ लो कि कौन कितना बड़ा नेता है। इसीलिए आप देखिए राहुल गांधी जी की जो यात्रा, मोदी जी के विराट व्यक्तित्व भाजपा से कोई लेना देना नहीं था, वो केवल किसको हैसियत दिखानी थी? ममता जी को, केजरीवाल को, नीतीश कुमार को, भाई तुम बहुत बड़े, तो देखिए आखिर में वो भी बोल पड़े कि उन्होंने तो कहा ममता जी ने कि ये राहुल गांधी को भाजपा ने जानबूझ के किया हुआ है क्योंकि राहुल गांधी से टीआरपी बढ़ती है। अब ममता जी अच्छी हैं कि गलत है बोलिए?
सात सितंबर नहीं, एक मिनट, उन्होंने अपने एजेंडा के अलावा कुछ बोला, हमें भी बोलने दीजिए।
आपका एजेंडा 2024 के लिए कांग्रेस पार्टी का।
सात सितंबर से लेकर तीस जनवरी तक इनको कोई लेना, एक मिनट रुक जाइए, इनको कोई लेना देना नहीं था यात्रा से।
हमने एजेंडा बोलने के बाद बोला, अब आपने एजेंडा बताइए।
उठा लीजिएगा फेसबुक या उठा लीजिएगा इनका कोई भी सोशल मीडिया का हैंडल, हर रोज ये भारत जोड़ो यात्रा के बारे में ही बात करते थे, लेकिन कोई लेना देना नहीं था, झूठ प्रसारित करना था। इतने ऑब्सेस थे क्योंकि पांवों के तले से जमीन खिसक गई थी। इनके तो जो साहब वो किसी से मिलते नहीं है, इनके गले पे हाथ नहीं रखते। हमारा जो बंदा था वो पैंतीस सौ किलोमीटर चल रहे थे और अजनबियों से मिल रहे थे, युवाओं से मिल रहे थे, महिलाओं से मिल रहे थे, वृद्धों से मिल रहे थे, उनके हौसले बढ़ा रहे थे और इस देश को जोड़ने का काम कर रहे थे, जिसको बार बार खंडित करने का काम आप करते हैं। हमारा सिर्फ और सिर्फ एक एजेंडा है और हमारा एक एजेंडा यह है कि ऐसा हिंदुस्तान बने जिसमें इन युवाओं के लिए रोजगार हो, जिसमें महंगाई कम हो और जिसमें वैमनस्यता और नफरत फैलाने वाला इनका बाजार बंद हो और मोहब्बत की दुकान खुले। हमारा सिर्फ यह एजेंडा है।
अगर इनका ईमानदारी से एजेंडा था तो इनको इस बात नहीं, एक मिनट पहले बता दूं इनकी बात का, अगर इनका ईमानदारी से एजेंडा था तो इन्हें याद रखना चाहिए कि भारत जोड़ो यात्रा की समाप्ति पर दोनों भाई बहन कश्मीर में जिस प्रेमपूर्ण सानिध्यपूर्ण माहौल में बर्फ के गोले फेंक रहे थे, मोदी जी और अमित शाह जी को धन्यवाद देना चाहिए।
विपक्षी पार्टियां कह रही है रामनवमी पर जितनी हिंसा हुई उसके पीछे भी बीजेपी है।
वहां आर्मी के सामने पत्थर फेंके जाते थे। 26 जनवरी और 15 अगस्त को लाल किले के, वो सो, 26 जनवरी और 15 अगस्त को लाल चौक के ऊपर झंडा फहराने की किसी की हैसियत नहीं थी। आज डल लेक के ऊपर इतने लगे हुए, धन्यवाद देना चाहिए।
एक ये व्यक्ति है, एक ये व्यक्ति है, ऐसी कृपा करी, ऐसी कृपा करी मोदी जी और शाह जी ने, चिल्लाइए मत, ऐसी कृपा करी मोदी जी और शाह जी ने जम्मू कश्मीर में कि ये व्यक्ति धांधली करके पीएमओ का अधिकारी बनकर जेड कैटेगरी की सुरक्षा लेकर मिलिट्री बेसिस में घूम रहा है।
आज वो आप भारत सुरक्षा या भारत जोड़ो यात्रा पूरी कर पाए तो मोदी जी की वजह से।
ये आपने हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ किया है।
छोटा सा जवाब, छोटा सा जवाब सुधांशु जी, छोटा सा जवाब
हमारी राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ यह खिलवाड़ किया है कि हर पोर्ट में अडानी चीनी को लेकर घूम रहा है और आप अडानी और चीन का नाम लेने की हैसियत नहीं रखते हैं। असलियत यह है, असलियत यह है कि यह देश का प्रधानमंत्री देश के सामने कहता है कोई घुसा हुआ नहीं है और चीन हमारे घर में अधिग्रहण करके बैठा है। क्या बात करते हैं आप?
सुधांशु जी जल्दी।
वैसे ये टेप पांच छह बार इसी डिबेट में बच गया, ये पांच छह सेंटेंस बार बार होते रहे। मैं कहना चाह रहा हूं, पहली बार चीन ने यह कहा है, चीन ने तो चीन, अरे भाई अब फिर देखिए फिर बीच में सब हकीकत में तो जानते क्या है, हकीकत में तो स्थिति यह है, हमने चीन को कहां किया है लाके हम आपको बताते हैं, आज चीन की स्थिति यह है कि धारा 370 पे वो सर के बल खड़ा हो गया, संयुक्त राष्ट्र संघ में एक नहीं ला पाया प्रस्ताव।
जवाब आप एक बार भी नहीं दे पाए, पांच छह बार में भी जवाब नहीं दे पाए, एक बार भी जवाब नहीं दे पाए। अरे आपको लास्ट वर्ड दे दिया जाएगा ना, इसलिए बोल रही हूं बीच में लास्ट वर्ड ना मिल जाए, लास्ट वर्ड की कोशिश में हूं। आज चीन की स्थिति यह है कि 100 बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट है।
आज चीन की स्थिति यह है कि मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजीम में हम सदस्य बने, फिर चिल्लाने लगी आप बीच में, फिर चीन ने चिल्लाने लगी बीच में।
आज चीन की स्थिति यह है कि वो अरुणाचल में हमारी जगहों का नाम बदलता है। 11 जगहों का नाम बदला, आप कुछ कहेंगे उस पे?
और सुनिए
चीन ने 11 जगहों का परसों अरुणाचल में नाम बदला है, आप कुछ कहने की हैसियत रखते हैं? प्रधानमंत्री कुछ कहेंगे उस पर?
सुधांशु जी जल्दी से जवाब दीजिए, आखिरी लाइन, आखिरी लाइन सुधांशु।
3 बार नाम बदला है चीन ने अरुणाचल में। चीन की आपकी इस गलवैया का,
सुनिए आखिरी लाइन। अरे वो सिर्फ नाम बदलने की हैसियत में रह गया, आपके जमाने में तो नक्शा बदल दिया था,
अरे क्या बेवकूफी
बहुत बहुत
अक्साई चीन और वो
की बात करते हैं।
धन्यवाद आप दोनों का हमारे
नक्शा हमारे यहाँ से
सब चला गया।
साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए।
बदला हुआ था।
देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए आज तक।